Hello friends and welcome back to my channel. लेके आई हूँ आज फिर से Amazing Kitchen tips और कुछ बढ़िया सी रेसिपीज जो आपका वक्त भी बचाएगा और साथ ही में आपका काम भी आसान करेगा। पसंद आती है थोड़ी सी भी वीडियो तो फ्रेंड्स लाइक कर दीजिएगा, शेयर कीजिएगा और सब्सक्राइब कीजिए मेरे चैनल को, वो भी घंटी के साथ। तो चलिए लेट्स स्टार्ट। चलिए फ्रेंड्स टिप नंबर वन देख लेते हैं। चाहे वो कांच की बोतल हो, प्लास्टिक का कोई कंटेनर हो या स्टील का कोई डब्बा हो, हम अगर ऐसी कोई चीज़ इसमें भरते हैं जैसे कि पापड़ है, हींग है, अचार है, तो उसकी जो स्मेल है, टिपिकल स्मेल, वो उसमें भर जाती है, यानी वो हटती ही नहीं है। फिर उस स्मेल को कैसे हटाएं उसका तरीका लेके आई हूँ। ये रिक्वेस्टेड टिप है तो मैं आपके लिए लेके आई हूँ। आपको क्या करना है, इसमें एक चौथाई चम्मच के करीब बेकिंग सोडा ऐड कर लेना है और नॉर्मल पानी ऐड कर लेना है और इसको एक बार शेक कर लेना है, यानी कि बेकिंग सोडा पूरी अच्छी तरह से अंदर की साइड बॉटल या कंटेनर में लग जानी चाहिए। आप ढक्कन लगा के इसको शेक कर ले। अब करना कुछ नहीं है आपको, बस इस तरह से आप फैला दे पूरे अंदर डब्बे में या बोतल में और इसको आप एक या दो दिन रखें। अगर बहुत ज़्यादा इसमें स्मेल भरी है तो दो दिन रखें और उसके बाद आप वॉश कर ले, स्मेल चली जाएगी। अगर नहीं गई है, बहुत ही स्ट्रॉन्ग स्मेल है, तो फिर से इसी तरह से करें, बेकिंग सोडा और पानी डाल के शेक करके और दो दिन रखें और फिर एक बार धूप लगाने के बाद फिर आप इसको नॉर्मल वॉश करें। डेफिनेटली स्मेल चली जाएगी। मेरी आजमाई हुई टिप है, आप भी ज़रूर ट्राई करिएगा। चलिए फ्रेंड्स अगली टिप भी डेफिनेटली आपको पसंद आएगी। कई बार हम बहुत ज़्यादा बिजी हो जाते हैं, भूल जाते हैं भिगोना, और बादाम सर्दियों के मौसम में तो खाना ही चाहिए। सर्दियों के मौसम में ही क्यों, वैसे भी आपको खाना चाहिए और बादाम हमेशा भिगो के ही खाना चाहिए, ये भी कहा जाता है। भिगोने से इसकी जो गर्माहट है वो थोड़ी कम हो जाती है और इसके सारे बेनिफिट्स आपको मिलते हैं। तो यहाँ मैंने बादाम ले लिए हैं और इसको मैं अभी भिगो दूंगी फ्रेंड्स, एटलीस्ट छः घंटे के लिए या ओवरनाइट के लिए। तो अगर आप बादाम भिगोना भूल चुके हैं और आपको दूध में डालना है या हलवा बनाना है या कोई और चीज़ में आपको छिले हुए बादाम चाहिए तो आप कैसे इसको करें। तो जितना भी टाइम हो आप उसको थोड़ा टाइम सोक करके रखें। थोड़े टाइम में ये देखिए इस तरह से ये फूल गए हैं। अभी ये छिलके निकलने के लिए तैयार नहीं है, तो उसके लिए ये टिप है फ्रेंड्स, आप इसको गैस पे रख लें और इसको गर्म कर लें। थोड़ा सा आप गर्म कर लें, यानी कि एक बॉईल आने दें, बस एक बॉईल आ जाएगा, इसके छिलके फटफट उतरने वाले हैं। ये देखिए एक बॉईल आ चुका है, अच्छी खासी स्टीम आ रही है। अब इसको ठंडा करने का भी मैं नहीं बोलूँगी, तुरंत ही आप फटफट इसके छिलके निकाल सकते हैं। जैसे मूंगफली छिलते हैं ना, बस उसी तरह से इसके छिलके भी निकल जाएंगे। ये देखिए तो अब कोई रेसिपी आपको बनानी है जिसमें आपको छिले हुए बादाम चाहिए तो ये ट्रिक आप फॉलो करिए। मिनटों में आप ढेरों बादाम यहाँ छिल सकते हैं। ये देखिए आपके सामने है, मैं वीडियो बिल्कुल भी स्किप नहीं कर रही हूँ ताकि आपको मैं पूरा रिजल्ट बता सकूँ। ये देखिए, आप चाहे तो इसको ठंडा करने के बाद भी छील सकते हैं। देखिए फ्रेंड्स, मिनटों में ढेरों बादाम यहाँ मैंने छील के रेडी कर लिए हैं। अब चाहे आप हलवा बनाएं, आप किसी भी रेसिपी में इंक्लूड करें, कोई टेंशन लेने की बात नहीं है। मिनटों में जब काम हो रहा है तो घंटों क्यों वेट करना। ऐसी अमेजिंग सी टिप्स मेरे चैनल पे आपको ढेरों मिलेगी, तो सब्सक्राइब कीजिए घंटे के साथ, ये बिल्कुल भी फ्री है। और यूजफुल लगे अगर आपको थोड़ा सा भी मेरा वीडियो या टिप तो ज़रूर आपके फ्रेंड्स और फैमिली के साथ भी शेयर करिएगा। कैसी लगी आपको ये वाली टिप उसके लिए भी कमेंट करिएगा। चलिए फ्रेंड्स, सर्दियां आ चुकी है तो एक स्पेशल मिठाई की रेसिपी आपको बताऊंगी। तो जो लोग शुगर नहीं खाते वो ये मिठाई ज़रूर ट्राई कर सकते हैं। खाने के बाद कुछ मीठा खाने का मन हो तो इस टाइप का मिठाई आप ज़रूर बना के रखें जो बहुत दिनों तक भी फ्रेश रहती है। तो यहाँ एक कटोरी मैंने खजूर ले लिए है जिसका मैंने सीड्स निकाल लिया है और इसको पल्स देते हुए हम इसको पीस लेंगे और इसका पेस्ट बना लेंगे। बिल्कुल भी पानी वगैरह ऐड नहीं करना है, बस इसका बस आपको पीस लेना है। अब चलिए बनाना शुरू करते हैं। तो पैन ले लिया है, एक चौथाई चम्मच घी ऐड कर लेंगे और ड्राई फ्रूट्स जो भी आपके पसंद के हैं वो आप ले लें और उसको थोड़ा सा रोस्ट कर लें। रोस्ट करने से ये बहुत ही टेस्टी और क्रंची हो जाते हैं फ्रेंड्स। तो अरोमा आने तक आप इसको रोस्ट कर ले लो फ्लेम पे, एक मिनट भी नहीं लगेगा फ्रेंड्स, चॉप किए हुए हैं इसलिए। अब इसे निकाल लूंगी, थोड़ा सा घी और डाल दूंगी और इसमें अब मैं खसखस यानी कि पॉपी सीड्स को थोड़ा सा रोस्ट कर लूंगी। पॉपी सीड्स में बहुत ज़्यादा मैग्नीशियम, पोटेशियम, कैल्शियम और आयरन से भरपूर होते हैं फ्रेंड्स, इसे भी हमारी डाइट में शामिल करना चाहिए। अब आधा चम्मच के करीब घी डाल दिया है और जो हमने खजूर पीसा था उसको इसमें ऐड कर लेंगे। ये देखिए, अब आपको लग रहा होगा कितना ड्राई है ये, बट जैसे जैसे ये गर्म होगा खजूर एकदम सॉफ्ट हो जाएगा, एकदम माउथ मेल्टिंग हो जाएगा। तो लो फ्लेम पे इसे सॉफ्ट होने तक आपको पकाना है। ये देखिए इस तरह से ये सॉफ्ट हो चुका है, ये देख सकते हैं आप। अब इसमें जो हमने ड्राई फ्रूट्स को रोस्ट किया था वो इसमें डाल देंगे और जो खसखस वो भी आधा डाल देंगे, थोड़ा सा मैं रहने दूंगी ऊपर से लगाने के लिए, और इसको भी एक मिक्स दे देंगे। बहुत ही आसान ये मिठाई है फ्रेंड्स, बस एक मिनट और इसको बनाना है, झटपट ये बन जाता है, हेल्दी भी है, टेस्टी भी है, और क्या चाहिए। ये देखिए, अगर आप डायबिटिक हो, मीठा खाना मना है तो आप इस तरह की मिठाई ट्राई कर सकते हैं। ये देखिए मैंने थोड़ा सा घी और डाला, इससे शाइन अच्छी आ जाएगी। गैस को ऑफ कर लेते हैं और इसे मैं एक चॉपिंग बोर्ड पे ले लूंगी जिसे हम पहले से ग्रीस कर लेंगे। तो देखिए चॉपिंग बोर्ड को आप ग्रीस कर ले घी से।
ताकि इस पर चिपके नहीं। और ये जो मिक्सचर है, इसको इस पर ऐड कर लेंगे और अभी गर्म है, इसलिए मैं स्पेचुला से ही इसे थोड़ा सा मसल लूँगी। ये देखिए इस तरह से। और जब ये थोड़ा सा लाइट ठंडा हो जाए, आप इसका एक रोल बना लें। ये देखिए बढ़िया सा इस तरह से। और इस तरह से मसलने से क्या होगा, शाइन आ जाएगी फ्रेंड्स मिठाई में, इसे मसलना ज़रूरी है। अब आप खसखस जो हमने बचाया था ना, वो ले लें, इस तरह से स्प्रेड कर लें और इसको हम रोल कर लेंगे। ये देखिए इस तरह से खसखस को बिल्कुल वेस्ट नहीं करना चाहिए, कैल्शियम से भरपूर होता है फ्रेंड्स। और थोड़े से पिस्ता भी लगा दिए हैं ताकि दिखने में भी बहुत ही अच्छा लगे। ये देखिए बढ़िया सा हमारा जो दुबई स्पेशल खजूर रोल है वो रेडी है। ये देखिए मिनटों में ये बन जाता है फ्रेंड्स। ये देखिए अब इसको सेट करना ज़रूरी है तो फॉइल पेपर ले लूँगी और इस तरह से इसमें रख लूँगी और इसको रोल कर लेंगी ताकि अच्छी फिनिशिंग आ जाए, जैसे हलवाई की दुकान पे मिलते हैं ना, बस उसी तरह से। तो इसको मैं इस तरह से दोनों साइड से कवर कर लूँगी और फ्रिज में रख देंगे दो घंटे के लिए सेट होने के लिए। अब ठंड का मौसम है तो आप बाहर भी इसे सेट होने के लिए छोड़ सकते हैं। मैंने इसे फ्रिज में रख दिया था और इसे ओपन कर लेंगे। अच्छी तरह से सेट हुआ है कि नहीं, चलिए देख लेते हैं। बहुत ही बढ़िया, टेस्टी और हेल्दी ये मिठाई है फ्रेंड्स। सुबह सुबह अगर आप ये एक पीस खा ले, ऊपर से दूध पी लेना, पूरे बॉडी में इसके बेनिफिट्स मिलेंगे। खजूर भी बहुत ही अच्छा है खून बढ़ाने के लिए, खसखस है इसमें, ड्राई फ्रूट्स हैं और इसमें बिल्कुल भी शुगर ऐड नहीं किया है। आप पीसेस कर लें मोटे पतले जैसे आपको पसंद है उस तरह से। अगर आपको रोल नहीं बनाना है तो आप बर्फी के इसमें भी इसे सेट कर सकते हैं फ्रेंड्स। तो चाहे जैसे इसे बनाए पर बनाए ज़रूर। बहुत ही कम घी में, बहुत ही कम समय में अगर इतनी हेल्दी मिठाई बन रही है तो ज़रूर बनाइए। और इसे आप एक महीने तक स्टोर करके रख सकते हैं रूम टेम्परेचर पे, कोई भी एयरटाइट कंटेनर में। फ्रिज में रखने की भी ज़रूरत नहीं है क्योंकि इसमें खजूर है और ड्राई फ्रूट्स है तो ख़राब होने का कोई सवाल ही नहीं। इतनी टेस्टी ये लगती है और उतनी ही ये हेल्थ बेनिफिट से भरपूर है। जो खसखस हमने इसमें लगाया है, इसमें ऐड किया है फ्रेंड्स, उसमें ढेरों कैल्शियम होता है। तो सर्दियों के मौसम में स्पेशली जब हमारी बॉडी में दर्द रहता है, जोड़ों में दर्द, हड्डियों में दर्द रहता है, तो वो नहीं होगा अगर आप इसे सही टाइम पे लेना शुरू करें। सुबह आप इसे खाली पेट एक खा ले और उसके ऊपर गर्मा गर्म दूध पिए, सारे हेल्थ बेनिफिट्स आपको मिलेंगे। तो इस बार आप इस टाइप का खजूर रोल ज़रूर बनाएं और आपकी फैमिली को पूरे हेल्थ बेनिफिट्स दें। कैसी लगी ये रेसिपी ज़रूर कमेंट करें। तो फ्रेंड्स, कैसी लगी आपको आज की Amazing Tips? कौन से टिप आपको सबसे ज़्यादा पसंद आई उसके लिए ज़रूर कमेंट करिएगा। और हाँ फ्रेंड्स, अगर आपके पास कोई अनोखी सी टिप हो या कोई सजेशन या फीडबैक हो मेरे चैनल के लिए, आप ज़रूर मुझे लिख के भेज सकते हैं। मैं हर एक कमेंट का रिप्लाई ज़रूर करती हूँ। फ्रेंड्स, अगर वीडियो आप यहाँ तक देख रहे हैं तो डेफिनेटली आपको पसंद आई होगी। आपका एक छोटा सा लाइक मुझे मोटिवेट करता है और भी बढ़िया वीडियो बनाने के लिए। शेयर कीजिए आपकी फैमिली और फ्रेंड्स के साथ अगर आपको वीडियो यूजफुल लगे, और सब्सक्राइब कीजिए घंटी के साथ, ये बिल्कुल भी फ्री है। Till then take care, bye bye.